Hello everyone welcome back to our channel talk with Kritika and Payal. तो आप लोग सोच रहे होंगे कि कभी मैं आती हूँ कमेंट पढ़ने, कभी Payal आती है। एक्चुअली क्या है, आज ही हम लोग ना कुल्लू मनाली से आए हैं और कुल्लू मनाली आने के बाद ना देखा हमारी जो नैनी है वो नहीं आई थी क्योंकि उसकी तबीयत ख़राब थी। तो तीनों बच्चों के साथ ना आपको पता टाइम नहीं मिलता। तो अभी ऊपर अयान सो चुका है, जैद सो चुका है, तूबा नहीं सोई थी तो मैं तूबा को नीचे ले आई थी। तो जैसे मैं तूबा को लेकर आई ना तो भैया निशु भैया ने सुला दिया। तो मैंने सोचा एक काम करती हूँ, कमेंट रीड करती हूँ, फिर तूबा को ऊपर ले जाऊँगी। तो पहला कमेंट है संजू तड़ेका का, जैद Payal को देखकर खुश हो जाती है। बिल्कुल देखो खुश क्यों नहीं होगी, और जो माँ होती है हर एक बच्चे को देख के खुश होती है। और ना जैद भी ना हर किसी को रिस्पॉन्स करता है, चाहे मैं हूँ, चाहे चीकू के पापा हो, चीकू हो, हमारे घर में शांति हो, ममता हो, सबको, क्योंकि वो रोज़ वही चेहरे देखता है ना तो बच्चे पहचानने लग जाते हैं। सो नेक्स्ट कमेंट है, इनका कोई नाम नहीं है। अयान अपने पापा को देखकर बहुत खुश हो जाता है और बात भी करता है पापा से। बिल्कुल सही बात है, अयान ना इस कोशिश करता है बात करने की, तूबा और जैद से ना ज़्यादा कोशिश करता है बात करने की और बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाता है और इन दोनों का चेहरा मिलता है, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स भी आते हैं। सो नेक्स्ट है अनमोल जी का, गोलू और Payal आपके दिल कैसा कैसा दिल करता है चांद जैसे बच्चों को छोड़कर, इतने क्यूट बच्चे हैं माशाल्लाह। Thank you so much Anmol ji. बिल्कुल देखो हर एक बच्चा ना बहुत ही प्यारा होता है, माशाल्लाह होता है और चांद जैसा होता है। हमारा बिल्कुल भी मन नहीं करता कि इतने छोटे बच्चों को छोड़कर जाएं, बट ना देखो हमारा जो था ना पासपोर्ट का काम था और पासपोर्ट का जो काम होता है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हम लोगों को आगे अपने गाने भी करने हैं, बहुत सारे अपकमिंग प्रोजेक्ट्स भी आ रहे हैं और ये तो है नहीं कि मेरे पासपोर्ट का काम है तो मेरी जगह कोई और चले जाए या Payal की जगह कोई और चले जाए, जिसका पासपोर्ट है उसे ही जाना पड़ता है। तो ये काम बहुत इंपॉर्टेंट है और बच्चे ना छः महीने के हो चुके हैं, हम हर एक चीज़ को देख कर घर से निकले हैं। घर में सारी जगह कैमरास लगी हुई हैं और जो हमारी शांति है वो बहुत पुरानी है और साथ में लक्ष्य थी, अगर लक्ष्य नहीं होती ना तो हम लोग सोचते, बट लक्ष्य हमारा टीम के साथ साथ एक फैमिली मेम्बर भी है और उसने बच्चों का बहुत अच्छे से ध्यान रखा। सो नेक्स्ट है मोना वर्मा का, Payal दी गोलू दी का पासपोर्ट रिन्यू करने के लिए उसके रेस्ट डॉक्यूमेंट्स, आपका जो नाम है उसका एफिडेविट बनवा लो तो रिन्यू हो जाएगा। तो मोना वर्मा जी बिल्कुल ना मेरे ना डॉक्यूमेंट्स में कुछ इशू आ रहा है, क्या इशू आ रहा है मुझे एग्जैक्टली नहीं पता है, तो वो इशू को हम सॉल्व जल्दी करेंगे। और मेरा काम जो है पासपोर्ट का नहीं हो पाया, ना ही Payal का हो पाया, तो देखा जाए तो हमारा जो चक्कर था वो वेस्ट चला गया। बट ना अभी हम इतनी दूर नहीं जाएंगे, कुल्लू या मनाली इस साइड नहीं जाएंगे, हम चंडीगढ़ में ही अपनी डेट लेकर, चाहे दो महीने बाद की डेट मिले, बट चंडीगढ़ में ना अपनी डेट लेके ना अपना पासपोर्ट का काम करवाएंगे। सो नेक्स्ट है मोनिका गौतम का, हाउस द जोश हाई सर होता है। यस सर, नहीं मुझे नहीं पता हाउस द जोश क्या हाई हाई सर होता है, मुझे नहीं पता, मैं तो ऐसे ही बोल देती हूँ यस सर, तो मेरे साथ सारे बोलने लग जाते हैं। बाकी देखो जो आपके मुंह से निकल जाए ना वही बोल देना चाहिए, ज़्यादा सोचना समझना नहीं चाहिए कौन कैसे बोलता है क्या नहीं बोलता। हमारी जो व्लॉगिंग होती है ना बहुत ही नेचुरल होती है, जो मेरे मन में करता है मैं वो बोलती हूँ, जो इनके मन में आता है वो ये बोलते हैं। सो नेक्स्ट है मुस्कान जी का, कैमरा is very important, मेरे घर पे भी लगा है तो बच्चे पूरी सेफ्टी हो जाती है, कोई भी नहीं आ सकता। बिल्कुल हमारे ना हर एक फ्लैट में कैमरा लगा है, इवन जहाँ पे मैं बैठी हूँ ना सामने यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, मेरे हॉल में कैमरा लगा है, हमारे रूम्स में कैमरा लगा हुआ है, बच्चों वाले रूम में कैमरा लगा हुआ है, बाहर वाले हॉल में कैमरा लगा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ना इंपॉर्टेंस है कैमरे की। हम क्योंकि हमारा जो काम है ना वो ऐसा हमें इधर उधर जाना होता है तो कैमरा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक बार की बात है, मैं ना आप लोगों को बताती हूँ, मैं दिल्ली गई थी तो मेरा जो कैमरा है ना, जो उसकी ना बैटरी छोटी वाली आती है, तो मैंने बैटरी और चार्जर ना साथ में लेके गई थी। तो मैं लेके तो गई थी ग्रीन कलर की पन्नी में, जब मैं वापस आई ना तो मैं पन्नी रख दी, तो अब चार्जर नहीं मिल रहा। Payal कह रही तो चार्जर ना दिल्ली छोड़ आई, मैंने कहा मैं लेके आई हूँ। मैंने कैमरे में चेक करा कि ना जो पन्नी थी ना, मैंने उससे चार्जर पहले निकाल के ड्रॉर में रखा और खाली पन्नी रख दी। तो इतनी देर मतलब ये लगा लो मुझे एक दिन लगा ढूँढने ढूँढने में, क्योंकि फिर चार्जर ड्रॉर से कहाँ गायब हो गया पता नहीं चला। तो कैमरे की वजह से मुझे पता चला कि हाँ चार्जर मैं लाई थी। सो नेक्स्ट है पारुल तवाल का, कैंपिंग के एंड में ड्रोन शॉट देखकर सारा सस्पेंस खोल दिया आपने, ये अकेली नहीं थी, ड्रोन शॉट किसने लिया। तो देखो हम जो भी करते हैं ना एक सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट होता है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। और ड्रोन शॉट हम लोगों को पता है कि अगर हम ड्रोन शॉट डालेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हर कोई गेस कर लेगा कि ये ड्रोन शॉट कैसे है, तब भी हमने ऐड करे जस्ट कि एक व्लॉग में एक इंटरेस्ट पार्ट आ सके। तो बस अगर हम कोई भी कंटेंट लेके आते हैं ना तो आप लोगों के लिए लेकर आते हैं कि आप लोगों को अच्छा लगे और एक नई चीज़ कर सकें। क्योंकि ये जो कैंपिंग का आइडिया था ना ये अरमान जी का है, तो सारे मतलब कि मज़ेदार आइडियाज़ होते हैं ना इन्हीं की होते हैं। तो ये जैसे जैसे मुझे बोलते हैं, मुझे और Payal को हम वैसे करते हैं और वो जो इन दी एंड उसका रिजल्ट आता है ना बहुत ही अमेजिंग आता है। सो नेक्स्ट है, इनका कोई कमेंट नहीं है। गोलू आगे क्यों बैठी है गाड़ी में, Payal का हक है पहले, आई समझ गोलू लोमड़ी। तो <laughs> आपने मुझे लोमड़ी बोला, मुझे ऐसा लगता है मैं लोमड़ी बिल्कुल भी नहीं हूँ, लोमड़ी जैसी मैं नहीं लगती हूँ। लोमड़ी बहुत ही ज़्यादा चालाक जानवर होता है ऐसा बोला जाता है। और देखो मैं ये बोलती हूँ कि कोई भी जानवर है ना वो सब अलग-अलग होते हैं, तो मैं लोमड़ी नहीं हूँ, मैं एक इंसान हूँ। और चालाक देखो हर एक इंसान होता है। और बात रही कि Payal आगे बैठे या मैं आगे बैठूँ, बात एक ही है, हम दोनों के साथ कोई भी डिफ्रेंशिएट नहीं है। अरमान जी उसको आगे बिठाए या मुझे आगे बिठाए, बात एक ही होती है। क्योंकि देखो जाना तो इन दी एंड हमें कुल्लू ही था, ये तो है नहीं कि अगर मैं आगे बैठूँ तो मैं सिंगापुर जाऊँगी, Payal आगे बैठेगी तो वो कुल्लू जाएगी। तो ये आप लोगों की सोच है, आप लोगों की मेंटेलिटी है, हम दोनों की ऐसी सोच नहीं है। हम ना एक मस्ती नोक झोंक जो दिखाते हैं ना वो सिर्फ एक व्लॉग का पार्ट होता है, वो सीरियस नहीं होता है। तो आप लोग इसे सीरियस लेते हो, वो आपकी गलती है, मेरी नहीं है। सो नेक्स्ट है अचू का, Payal हमेशा अरमान की चमचागिरी करती है, गोलू को हमेशा नीचा दिखाती है, अरमान के सामने ओवर एक्टिंग करती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो कोई भी चमचागिरी नहीं करती और हमें चमचागिरी करने से कुछ नहीं मिलेगा। ये जितनी भी सारी चीज़ें ये हम सब की और हम सब की ही रहेगी, मतलब मेरी, अरमान जी की, Payal की। तो चमचागिरी अगर मैं इनकी करूँगी तो ये तो है नहीं कि ये मेरे को सोने सोने के हार दे देंगे और Payal करेगी तो उसको दे देंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। फैमिली में कोई भी चमचागिरी नहीं होती। अगर अब अगर हम एग्जांपल लें, माँ बाप, एक माँ बाप के चार बच्चे हैं और अगर चारों में से एक बच्चा चमचागिरी कर रहा है, बाकी नहीं कर रहे तो माँ बाप उसको थोड़ी प्यार करेंगे, वो तो सबको करेंगे। तो ऐसे ही है इन हमारी फैमिली के साथ अरमान जी मुझे और Payal को इक्वल प्यार करते हैं, हमें एक दूसरे को मक्खन लगाने की ज़रूरत नहीं है। सो नेक्स्ट कमेंट है निमृता जाला का, गोलू ड्रामेबाज इरिटेट पर्सन। मुझे मैं बिल्कुल भी इरिटेट नहीं लगती, आपको लगती हो तो आपकी गलती, आप मेरा व्लॉग मत देखो, मुझे जब मैं आती हूँ तो उस पार्ट को स्किप कर दो। सो नेक्स्ट है मीरू गोहर का, Payal bahut selfish है। मुझे Payal बिल्कुल भी selfish नहीं लगती और अगर Payal selfish होती ना तो वो मेरी शादी अरमान जी से नहीं कराती, तो बस इतना ही बोलूँगी। सो शर्मिष्ठा नाथ का है, गोलू हर टाइम खुद का सोचती है। मैं यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं खुद का सोचती हूँ, मैं खुद का सोचूंगी भी तो कहाँ जाऊँगी, फैमिली तो इन दी एंड एक ही है ना, ये तो है नहीं कि मैं अपने बारे में सोचूँ तो मैं कहीं अलग जाके रहूँ, रहना तो मुझे यहीं है। सो नेक्स्ट कमेंट है हेमा कश्यप का, हेलो Payal दी, गोलू दी, आप बहुत अच्छी हो, आपके बच्चे भी बहुत अच्छे हैं, हमें तूबा जय दयान के साथ खेलना चाहती हैं और आप हमारा कमेंट देखो तो रिप्लाई ज़रूर करना। देखो हेमा जी, मैंने आज आपका रिप्लाई करा, आप कभी भी आ सकते हो जीरकपुर में और हमारे बच्चों को आकर खिला सकते हो, हमें कोई भी दिक्कत नहीं है। सो नेक्स्ट कमेंट है मनीषा जी का, Payal की वाइट ड्रेस बहुत प्यारी है, प्लीज़ शेयर कहाँ से ली। तो वो जो वाइट कलर का कॉट सेट है ना, शॉर्ट कुर्ती और साथ में पैंट्स, वो हमने लिया था, एक सेकेंड, नहीं मेरे को याद है, ब्रांड का नाम भूल गई हूँ, एल से नाम है, लव एल से कौन सा नाम है, नाम भूल गई गाइज मैं, एक सेकंड में यहीं रुकना, एल ब्रांड नेम गाइज मुझे ऐसे याद नहीं आ रहा, लवन्या नहीं, लवन्या भी नहीं था, याद आ गया, ढूंढ लिया। तो गाइज वो हमने लिया था लक्षिता से और दिल्ली से लिया था। आप कोई भी लक्षिता जा सकते हो, मेरे घर के पास लक्षिता है ना, वहाँ पर भी वो डिज़ाइन मिलता है। तो मेरी और Payal की दोनों की कुर्ती हम लोगों ने ली थी लक्षिता दिल्ली से। सो नेक्स्ट है मीनू ठाकुर का, well done girls, you complete the task very well. Golu दी कितना डरती है, Payal दी को डरा दिया, but hats off both of you. Payal दी डरती नहीं है कभी भी, स्ट्रांग हो बहुत, मज़ा आ गया इस ब्लॉग में, कहीं बोरिंग नहीं लगता आपका blog. Love you so much Payal di, love the way you treat Golu like a small child. Maggi खाएगी, मैगी बना देती हूँ तेरे लिए, ऐसा ही एडवेंचर टास्क करते रहो, कीप it Payal di. Please दीदी मेरा भी कमेंट रीड करना, मैं वेट करूँगी, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। तो मीनू जी आप प्लीज़ ऐसा मत बोलिए, क्योंकि आपने इतना प्यारा कमेंट हमें टाइप करा है, साथ में इमोजीज भी बनाए हैं, तो बहुत अच्छा लगा। और ना ऐसे ना एडवेंचर पार्ट जो टास्क हम लाते रहेंगे, क्योंकि देखो एवरी डे अगर व्लॉगिंग दिखाएंगे ना तो आप लोग भी बोर हो जाओगे। तो हम चाहते हैं कि हम ना कुछ ऐसी चीज़ें दिखाएं कि आप भी ना ये चीज़ें ट्राई करो, मतलब कि कहीं जाओ तो वहाँ पे कैंपिंग करो, अपनी फैमिली को टाइम दो, तो ऐसी चीज़ें टास्क हम लाते रहेंगे। सो नेक्स्ट कमेंट है रिमझिम का, इतनी डेंजरस सिचुएशन में भी मैगी टेस्ट कर, करके देखना है गोलू दी को। हाँ मुझे मैगी बहुत अच्छी लगती है, मैं सिचुएशन नहीं देखती बिल्कुल भी। और मैगी से याद आया, मैं कभी भी टाइम नहीं देखती गाइस, अभी रात के दो बज रहे हैं, मैं दो बजे भी मैगी खा सकती हूँ, पाँच बजे भी खा सकती हूँ, मुझे मैगी बहुत ही पसंद है। सो नेक्स्ट है इमून का, गोलू दी आपने हेयर कलर कौन सा कराया है, बहुत सूट कर रहा है, कौन सा कलर है? तो ये मुझे बिल्कुल भी नहीं पता कौन सा कलर है। निशा हमारी जो बहन है वो आई थी घर पर और मैंने बोला था कि मेरा ना ब्लैक कलर है, मेरे को ब्लैक कलर नहीं चाहिए, कुछ डिफरेंट कर दो, बट ब्लॉन्ड में नहीं जाना, चॉकलेट में ब्राउन में जाना। तो उन्होंने अपनी मर्ज़ी से कर दिया था। तो नेक्स्ट टाइम वो आएगी ना तो मैं आपको कलर पूछ के बता दूँगी। तो गाइज़ नेक्स्ट कमेंट है राखी तिवारी का, पायल ने माँ की तरह हैंडल करती है गोलू को और गोलू पूरी बच्ची है, सच में बहुत दुआ निकलती है आप दोनों के लिए, भगवान आप दोनों को प्यार दे लाइफ में, पूरी लाइफ यूँ ही बने रखे। Thank you so much Rakhi ji, बिल्कुल आपकी भी मैं दुआ करती हूँ, आपकी फैमिली में भी ना सब खुश रहे और जहाँ पर हो आप, आपके बच्चे सब हैप्पी रहे और बाकी मैं और पायल भी हमेशा खुशी रहे। और ये बात तो है, पायल मुझे ना बहन की तरह ट्रीट करती है, बिल्कुल, मतलब मुझे कोई काम नहीं करना पड़ता, पायल सब कुछ कर लेती है और मेरे को बस बता देती है गोलू ये करना है, गोलू वो करना है। सो नेक्स्ट कमेंट है अफी नाजिर का, लहसुन और प्याज पास रखने से भूत नहीं आते, बचपन से सुनते थे, इस रिजॉर्ट के बाहर लहसुन लगाया था भूत नहीं आएँगी। <laughs> ये बात ना मैंने भी सुनी है कि लहसुन और प्याज से भूत नहीं आते। जब मैं प्रेग्नेंट थी ना गाइस लास्ट टाइम, तो क्या मैं घर से बाहर निकलती थी ना तो मम्मी बोलती थी अपने साथ माचिस और लहसुन रख, तो मेरे हर एक पर्स में ना लहसुन और माचिस होते थे। तो ये देखो बड़े बुजुर्ग ना बहुत सारी बातें बता के गए और ये बातें ना सच भी होती है। तो मेरे हिसाब से ना हर किसी को ना जो बड़े बुजुर्ग बताते हैं ना वो बातें माननी चाहिए, क्योंकि हमें ना लगता है यार इसका क्या मतलब है, बट इसका मतलब होता है डीप डीप बोलते हैं ना कि मतलब कि डीप उसका मतलब होता है, तो ऐसे ही होता है। सो गाइज आज का सेकंड लास्ट कमेंट है इंटरटेनमेंट से, यार अरमान मलिक की स्माइल बहुत प्यारी है, मुझे भी इनकी स्माइल बहुत अच्छी लगी थी, तभी मैंने ना स्माइल की वजह से शादी करी। सो नेक्स्ट है रेनू अग्रवाल का, अयान क्या कृतिका दीदी का बेबी है और तूबा जैद पायल की दी है, इस बात का बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है, सो दीदी प्लीज़ क्लियर मी। तो देखो रेनू जी हमारे चारों बच्चे हैं, तो मैं आपको थोड़ा सा ना बता देती हूँ सिस्टमेटिकल कि चीकू को पायल ने जन्म दिया, उसके बाद पायल के ट्विंस हुए, ट्विंस में अयान और तूबा हुए और जैद को मैंने जन्म दिया। तो जन्म से कुछ मैटर नहीं करता, हमारे चारों बच्चे हैं। आपने क्वेश्चन पूछा तो मैंने इसका रिप्लाई दिया। सो नेक्स्ट है राजवीर कौर का, क्या आप हाईलाइट और पेड कमेंट ही पढ़ते हो, मेरा कमेंट कभी नहीं पढ़ते? तो मैं आपको बता देती हूँ राजवीर कौर जी, मैं बिल्कुल भी पेड और हाईलाइट कमेंट नहीं पढ़ती। हम हर एक व्लॉग से कमेंट निकालते हैं, बट ना बहुत सारे लोग हमसे प्यार करते हैं और एक व्लॉग में मैं पंद्रह से बीस पच्चीस कमेंट्स पढ़ सकती हूँ। तो मैं ये चाहती हूँ कि हर दिन ना एक नया कमेंट लेके आऊँ। तो सो सॉरी आपका कमेंट नहीं पढ़ा, बट आप ऐसे ना बोलिए कि हम पेड कमेंट्स पढ़ते हैं, हम ऐसा बिल्कुल नहीं करते। हम सिर्फ और सिर्फ प्यार चाहते हैं आप लोगों से, जो आप देते हो हम वही कमेंट्स पढ़ते हैं, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो। सो नेक्स्ट कमेंट है सिया अर्थ का, please tell which wrap you order for Armaan ji from Blinkit. तो गाइस मैं ना दो तरीके के रैप ऑर्डर करती हूँ अरमान जी के लिए। एक टॉर्टिला रैप है जो प्लेन आता है, एक टॉर्टिला में मल्टी मल्टी वाला रैप है, मल्टी ग्रेन मल्टी ग्रेन करके नाम है, वो रैप ऑर्डर करती हूँ। तो आप एक बार ब्लिंकिट पे देख लेना। सो नेक्स्ट कमेंट है ममता जनवल का, तूबा अयान कितने मिनट छोटी है, प्लीज़ रिप्लाई द वे, ढेर सारा अरमान जी, गोलू दी, पायल दी, जैद अयान तूबा।
तो मैं बता देती हूँ कि सबसे पहले अयान हुआ था सात बज के एक मिनट पे, फिर तूबा आई थी सात बज के दो मिनट पे तो दोनों के बीच में एक मिनट का फ़र्क है और सी सेक्शन हुआ था Payal का। सो नेक्स्ट कमेंट है परख जोशी का, Goyal, Golu is funny, Payal is intelligent, Armaan is hero, three of you very hard working, doing all the work time, don't get time to rest also, love your family specially Tuba Ayan Zaid from Akola Maharashtra, please read my comment. तो थैंक you so much. बिल्कुल देखो हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता और अभी देखो रात के इतना लेट टाइम हो रहा है तब भी मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ रही हूँ और कुल्लू मनाली से आने के बाद इतना ज़्यादा थक गए थे। बस ये है कि आप लोग प्यार देते हो तो इस प्यार को हमें दिखाना होता है कि हाँ कमेंट्स रीड करेंगे, ताकि ये ना हो कि एक दिन ब्लॉग ना आए तो आप लोग अपसेट हो जाओ। सो गाइज आज का लास्ट कमेंट है कृष्णा गुप्ता की तरफ से, Payal दी कृतिका दी उन्नीस नवंबर को छठ पूजा है, आप लोग बिहारी लुक कीजिए प्लीज़। कृष्णा गुप्ता जी बिल्कुल हम लोग ना छठ पूजा ज़रूर सेलिब्रेट करेंगे, मैंने कभी भी नहीं करी बट आपने बहुत अच्छा करा कि हमें कमेंट कर दिया, इस बार मैं और Payal ना ज़रूर सेलिब्रेट करेंगे। तो गाइज़ बस इस ब्लॉग को यही एंड करते हैं और आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye guys, good night.